आप जान लीजिए कि बिहार में शराब का धंधा सबसे चोखा है। यही वजह है कि बिहार में शराबबंदी के बाद भी शराब माफियाओं के कारनामे सरकार को परेशान कर रहे हैं। सरकार शराबबंदी को लेकर जितने भी उपाय कर रही है, शराब माफिया सरकार के पाबंदी को ठेंगा दिखाने के लिए उतने ही तरीके ढूंढ लेते हैं। सरकार शराब माफियाओं के चेन को ध्वस्त करने के लिए शराबबंदी को सख्ती से लागू कर रही है, पर शराब माफिया इस सख्ती के बीच शराब कैसे शराबियों तक पहुंचा रहे हैं, इसका एक वीडियो सीतामढ़ी के रीगा से आया है। इस वीडियो को देखिए कि सीतामढ़ी के रीगा थाना के मारड़ गांव में एक बागीचे में शराब किस तरह से छुपा कर रखा गया था। इस वीडियो से आपको अंदाजा हो जायेगा कि शराब माफिया का शराब जमा करने और शराबियों तक शराब पहुंचाने का नेटवर्क कितना मजबूत है। शराब माफिया के शराब छुपाने के इस अंदाज से आप हैरान हो जाएंगे कि एक आम के बगीचे के अंदर एक झोपड़ी बनाकर उसके अंदर एक तहखाने के भीतर लोहे के ट्रंक के भीतर शराब कैसे रखा जा रहा है। दरअसल पुलिस को एक गुप्त सूचना मिली थी कि सीतामढ़ी के रीगा थाना के मारड़ गांव से पश्चिम आम के बगीचे में बने झोपड़ी में शराब का कारोबार हो रहा है। गुप्त सूचना के आधार पर जब रीगा थाना प्रभारी सुबोध कुमार छापेमारी करने इस आम के बागीचे में पहुंचे तो बागीचे के झोपड़ी में पहले से ऐसा कुछ नहीं दिखा। जब झोपड़ी में तलाशी शुरू हुई तो एक तहखाना मिला और उसके अंदर से शराब की पेटियां निकलने शुरू हो गई। इस तहखाना से भारी मात्रा में हरियाणा निर्मित शराब बरामद किया गया। झोपड़ी के अंदर के तहखाने से लोहे के बड़े ट्रंक में 612 पीस हरियाणा निर्मित शराब लगभग 131 लीटर बरामद किया गया है। यह बागीचा तथा झोपड़ी गांव के ही विनोद राय का है, जिस पर शराब तस्करी को लेकर कार्रवाई की जा रही है। इस वीडियो से बिहार में शराबबंदी की हकीकत सामने आ गई है कि आखिर शराब माफिया शराब छुपाने के लिए कितने उपाय कर रहे हैं। सरकार के साथ साथ पुलिस के अधिकारी भी ऐसी तस्वीर को देखकर भौचक हो जा रहे हैं। ये उनके अंदाजे से भी अलग है। khulasa के लिए सीतामढ़ी से चन्दन देव की ये खास रिपोर्ट।
Audio Jungle.